आज है एक अक्टूबर और हम शुरू करते हैं आज के Current Affairs. पहला है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। ये टाइगर रिजर्व बना था उन्नीस सौ तिरानवे में, उसके पहले ये नेशनल पार्क था जो उन्नीस सौ अड़सठ में घोषित किया गया था, ठीक है। अभी यहाँ पे ए एस I ने कुछ साइट्स पाई हैं जो कि एंशिएंट हिस्ट्री से रिलेटेड हैं। वहाँ पे कई सारे ऐसे एविडेंस मिले हैं, जैसे ट्वेंटी सिक्स केव हैं, वो महायाना सेक्ट से रिलेटेड करती हैं। महायाना सेक्ट बुद्धिज़्म का सेक्ट है, ठीक है, हम जानते हैं हीनयान और महायान, ठीक है। और उनका जो टाइम है, डेट है, वो अजंता केव्स जब बनी थी उनके टाइम का है। अजंता केव्स औरंगाबाद में है, जो कि यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इंक्लूडेड है, ठीक है। वहाँ बांधवगढ़ साइट पे थोड़े से और चीज़ें मिली हैं, जैसे दो मठ हैं, दो स्तूपा हैं, छियालीस मूर्तियाँ हैं, छब्बीस फ्रैगमेंट हैं, उन्नीस वाटर बॉडीज़ हैं, ठीक है। जो बुद्धिस्ट पिलर फ्रैगमेंट है उस पर मिनिएचर स्तूपा कार्व है, मतलब अंकित किया गया है मिनिएचर स्तूपा, ठीक है। और चौबीस ब्राह्मी इंस्क्रिप्शंस मिले हैं जो कि दूसरी से पाँचवीं शताब्दी से रिलेट करते हैं, ठीक है। जो मंदिर हैं वो थोड़े से बाद के समय के हैं, कालाचूरी पीरियड माना जाता है। कालाचूरी नाइन्थ से इलेवेंथ सेंचुरी के बीच में थे, ठीक है। और जो वाटर बॉडीज़ हैं वो भी द, दो से पंद्रह सेंचुरी के बीच के माने जाते हैं। फिर वहाँ जो ब्राह्मी इंस्क्रिप्शन मिला है उस पर कुछ जगहों के नाम मेंशन है, जैसे कौशाम्बी, मथुरा, पावता, वजभरता, सपतनायरिका, ठीक है। और कुछ राजाओं के नाम है जैसे श्री भीमसेना, महाराजा पोथासिरी और भट्टदेवा, ठीक है। उसके बाद मॉनेटरी पॉलिसी, पॉलिसी कमेटी, इसका काम होता है कि जो पॉलिसी रेट होता है अपने यहाँ, पॉलिसी इंटरेस्ट रेट, उसको फिक्स करती है, ठीक है। जो भी मॉनेटरी पॉलिसी का जो भी ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव करने के लिए। इसमें इसमें छः मेंबर होते हैं बेसिकली, और गवर्नर जो होते हैं वो एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होते हैं उसके, ठीक है। तीन आरबीआई की तरफ से होते हैं और तीन गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है। जिनको गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है वो चार साल के लिए इसके मेंबर रहते हैं, ठीक है। और इनका जो डिसीजन होता है वो मेजोरिटी बेसिस पर होता है। गवर्नर कास्टिंग वोट डालते हैं इसमें। कास्टिंग वोट का मतलब होता है अगर तीन तीन टाई अप हो गया तो गवर्नर अपना वोट डालेंगे, ठीक है। और ये साल भर में चार बार मिलते हैं और डिसीजन जो भी इनका होता है उसको ये बताते हैं। उसके बाद आइकारिया, ये एक कैटफिश स्पीशीज़ है, ठीक है, जो कि मैतूर डैम में मिला है। मैतूर डैम तमिलनाडु में है। आकार जो आई सी ए आर है, आई सी ए आर की एक संस्था है national bureau of fish genetic resource, ठीक है। आई सी ए आर का मतलब है Indian council of agriculture research, ठीक है। उसके बाद eight core industries, eight core industries में कौन कौन सी आती हैं? Coal, crude, natural gas, refinery product, fertiliser, steel, cement और इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है।
ये सब हैं। और इनका जो टोटल वेटेज है वो 14.27 परसेंट है, जो हमारा आईआईपी है, industrial index of industrial production, ठीक है, उसका जो है हंड्रेड में से 40.27 percent in eight core industries का है। एक्चुअली ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि यूपीएससी ने कई बार पूछा है कि इसमें से हाईएस्ट वेटेज किसका है, ठीक है, तो उसको भी हम देखेंगे किसका कितना वेटेज है। और ये जो इसका जो डाटा है वो जो एक डिपार्टमेंट है ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइज़र, जो कि department of promotion of industry and internal trade के अंडर में आती है, ठीक है, वो इसको प्रोड्यूस करती है। ये जो DPIIT है ये खुद कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंडर में आती है, ठीक है, कॉमर्स एंड इंडस्ट्री मिनिस्ट्री। ये वो डाटा है जिसमें उनके वेटेज लिखे हैं परसेंटेज वाइज, ठीक है। सबसे ज़्यादा वेटेज है रिफाइनरी प्रोडक्ट इंडस्ट्री का, सेकंड पे इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी इंडस्ट्री का, और सबसे लीस्ट पे है फर्टिलाइज़र इंडस्ट्री, ठीक है। फिर है नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश में छः महीने के लिए आसपा को बढ़ा दिया गया है, ठीक है। आसपा मतलब arm forces special power act 1958। इस लॉ के तहत जो आर्म फोर्सेज हैं जैसे army, air force, central paramilitary forces, इनको स्पेशल पावर और इम्यूनिटी मिलती है वहाँ पे पब्लिक ऑर्डर मेंटेन करने के लिए। कहाँ पे? डिस्टर्ब एरियाज़ में, ठीक है। डिस्टर्ब एरियाज़ में ही अप्लाई होता है, ठीक है। किसी भी एरिया को जब डिस्टर्ब एरिया घोषित किया जाता है तो ये आसपा वहाँ पे अप्लाई कर सकता है, ठीक है। और डिस्टर्ब एरिया क्या होते हैं? जहाँ पे किसी तरह का डिस्प्यूट हो या डिफरेंस हो, ठीक है, जैसे रिलीजन को लेके, रेशियल या लैंग्वेज या रीजनल ग्रुप या कास्ट कम्युनिटी के बीच में, ठीक है, अगर कोई ऐसे तरह का बात हो, मतलब डिस्प्यूट हो, तो उसको डिस्टर्ब एरिया घोषित किया जा सकता है। और जो उस स्टेट या यूटी के गवर्नर हैं वो उस एरिया को डिस्टर्ब एरिया घोषित कर सकते हैं, ठीक है। और डिस्टर्ब एरिया डिक्लेयर करने के बाद सेंटर डिसाइड करता है कि वहाँ पे भेजना चाहिए आर्म फोर्सेज या नहीं, ठीक है। और जो आर्म फोर्सेज होती हैं उनको इस इन केसेस में स्पेशल पावर होता है। स्पेशल पावर मतलब होता है कि वो आ, किसी पे भी फोर्स का यूज़ कर सकते हैं, इवन वो गोली भी चला सकते हैं, ठीक है। अगर उन्होंने कोई ऑर्डर दिया है और उसको कोई नहीं मानता है तो उनको अधिकार होता है कि वो गोली चला दें, ठीक है। मान लीजिए कि जैसे प्रोहिबिशन ऑर्डर है कि पाँच या उससे ज़्यादा लोग असेंबली नहीं कर सकते, मतलब एक साथ नहीं जा सकते, ठीक है, या कोई वीपन नहीं कैरी कर सकता उस एरिया में, ठीक है। अगर किसी ने इस आदेश का पालन नहीं किया तो उस पर गोली भी चलाई जा सकती है। और पावर टू अरेस्ट, किसी को भी बिना वारंट के अरेस्ट कर सकते हैं ये उस एरिया में, ठीक है। और बिना किसी वारंट के किसी भी प्रेमाइसिस में, किसी के घर में या प्रॉपर्टी में सीज या सर्च कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी एक्शन वो लेंगे वो इस चीज़ के लिए इम्यून है, कोई भी कोर्ट में उनके खिलाफ केस नहीं चलेगा, ठीक है।
उसके बाद है प्रिवेंटिव डिटेंशन। ये जो सीआरपीसी का सेक्शन 151 है उसके अंडर में डिफाइन है। उसमें बताया गया कि जब पुलिस को लगे किसी के ऊपर सस्पिशन है, ठीक है, कि वो कुछ गलत कर सकता है, तो वो उसको अरेस्ट कर सकती है, ठीक है। इसमें उन्हें किसी ऑर्डर की, मतलब मजिस्ट्रेट की ऑर्डर की या किसी वारंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है, और वो पहले से ही उनको जैसे अनुमान है कि ये कुछ गलत कर सकता है कोई व्यक्ति, तो उसको अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये एक प्रिकॉशनरी मेजर है और ये पूरी तरह उनकी सस्पिशन पे बेस है, इसके लिए उन्हें कोई एविडेंस नहीं देना पड़ता, ठीक है। और जो डिटेंशन है, प्रिवेंटिव डिटेंशन है और अरेस्ट है, उसमें थोड़ा सा अंतर होता है। जब अरेस्ट होता है कोई बंदा तो उसके ऊपर जो भी क्राइम लगा रहता है उसका एक चार्ज होता है, ठीक है। मतलब अब कहते हैं कि इनको, इन्होंने ये क्राइम किया इसलिए इनको अरेस्ट किया गया है, ठीक है। और जब ऐसा होता है तो उनको फिर मजिस्ट्रेट के सामने 24 घंटे में पेश किया जाता है। प्रिवेंटिव डिटेंशन में ऐसा नहीं होता, ठीक है। और उनको सिर्फ ये कहा जाता है कि law order, law and order को मेंटेन करने के लिए इनको अभी प्रिवेंटिव डिटेंशन में रखा गया है। प्रिवेंटिव डिटेंशन से बचने के लिए कुछ सेफगार्ड्स भी मिले हैं इन सिटीजन्स को, जैसे आर्टिकल 22 है वो बचाता है लोगों को प्रिवेंटिव डिटेंशन से या अरेस्ट से, ठीक है। इसमें बताया गया कि किसी को भी तीन महीने से ज़्यादा नहीं रख सकते प्रिवेंटिव डिटेंशन में, और अगर ऐसा करना है तो उनको हाई कोर्ट जज या एडवाइजरी बोर्ड की परमिशन चाहिए होगी, ठीक है। उन्हीं के कहने के बाद ही तीन महीने से ज़्यादा रखा जा सकता है प्रिवेंटिव डिटेंशन में। और जो भी बन, जिस भी बंदे को प्रिवेंटिव डिटेंशन में रखा गया है उसको बताना पड़ेगा कि, कि मतलब पुलिस को बताना पड़ेगा उससे कि क्यों रखा गया उसे, ठीक है। और उसके बाद स्टेट हो सकता है कि इस इस बात पे ना माने और वो तब भी उसको प्रिवेंटिव डिटेंशन में रख सकती है, ठीक है। और उसके बाद उन लेकिन उसको इस चीज़ का हक रहेगा जिसको प्रिवेंटिव डिटेंशन में रखा गया है कि वो इसके खिलाफ केस कर सके, ठीक है। उसके बाद है pension fund regulatory and development authority ने बताया कि वो एक अक्टूबर को नेशनल पेंशन सिस्टम दिवस के रूप में मनाएगी, ठीक है। उसके बाद ब्लैक कोकीन, एक्चुअली ये है वही रेयर ड्रग है, इसको इन्होंने किसी केमिकल के साथ मिक्स करके एक अलग तरह का सब्सटेंस बनाया है, ठीक है, ताकि वो जो रेगुलेटरी चेक पॉइंट्स होते हैं उसको ये स्किप कर सके, ठीक है। इसकी स्मेल जो होती है वो चेंज हो जाती है और अपीयरेंस में भी ये थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। इसमें चारकोल मिक्स करते हैं तो उसका कलर जो होता है वो डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। फिर है यूक्रेन के जो चार रीजन थे, लुहांस्क, दोनेस्क, ज़पोरिजिया और खेरसन, ठीक है। यहाँ पे रेफरेंडम होना था, रेफरेंडम हुआ और उन्होंने रशिया के फेवर में वोट किया। उन्होंने कहा कि हम रशिया ज्वाइन करना चाहते हैं, रशिया ने इनको एनेक्स कर लिया, ठीक है। क्रीमिया पहले से ही एनेक्स किया जा चुका था रशिया के द्वारा 2014 में, और अब ये चारों रीजन भी आ गए उसके कंट्रोल में। तो आप देख रहे होंगे कि जैसे ये ईस्टर्न साइड है पूरा यूक्रेन का, वो अब रशिया के कंट्रोल में है, ठीक है। तो ये थे आज के हमारे Current Affairs. सुनने के लिए धन्यवाद।